नीलाम होने जा रहा है Gadar 2 एक्टर sunny deol का बॉम्बे वाला बंगला। एक्टर को Bank ने थमाया 56 crore का नोटिस। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। Bollywood actor Sunny Deol की हालिया release movie Gadar 2 box office पर धमाल तो मचा रही है, लेकिन एक्टर को लेकर एक खबर तेजी से वायरल हो रही है। खबर है कि Sunny Deol फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी जुहू स्थित प्रॉपर्टी Bank ने नीलामी के लिए डाल दी है। सामने आई लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक Sunny Deol का मुंबई के जुहू स्थित बंगला नीलामी पर चला गया है। एक्टर पर 56 crore रुपए का लोन है, जिसको ना चुकाने की वजह से Bank of Baroda ने उनकी प्रॉपर्टी नीलामी पर डाल दी है। लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक Bank of Baroda की ओर से जारी किए गए इस नीलामी के नोटिस के प्रति पोर्टल में छपवाई है। इस नोटिस में जानकारी दी गई है कि ये नीलामी 9 सितंबर को की जानी है। इस प्रॉपर्टी में सनी के पिता धर्मेंद्र और भाई बॉबी देओल का नाम बतौर गारंटर शामिल है। हालांकि अभी तक देओल परिवार की ओर से इस मुद्दे पर कोई भी जवाब नहीं आया है। बताया जा रहा है कि Sunny Deol का घर नीलाम हो सकता है क्योंकि उनके ऊपर करोड़ों का लोन है। हालांकि देखने वाली बात होगी कि Sunny Deol इस पर किस तरह से रिएक्ट करेंगे और अपना विला बचाते हैं या नहीं बचा पाएंगे। इस नोटिस की बात करें तो इसमें बताया गया है कि Sunny Deol, जिसका असली नाम अजय सिंह है, वो उधारकर्ता और गारंटर हैं। और इसमें यह भी लिखा गया है कि अगर वो ये अमाउंट अगर Bank को नहीं दे पाएंगे तो इस वजह से Bank उनकी प्रॉपर्टी को नीलाम करके ये पैसे लेगी। हालांकि लोगों को इंतजार है कि Sunny Deol इस पर किस तरह का रिएक्ट करेंगे। वहीं Sunny Deol की हालिया रिलीज मूवी Gadar 2 सिनेमाघरों में धमाका कर रही है। इस मूवी ने रिलीज के सिर्फ 9 दिन बाद ही बॉक्स ऑफिस पर 300 crore से ज्यादा की बम्पर कमाई भी कर ली है। Sunny Deol अमीषा पटेल स्टारर इस फिल्म के सीक्वल को पहली मूवी के रिलीज होने के 22 साल बाद रिलीज किया जा रहा है, जिसे दोबारा ऑडियंस काफी ही ज्यादा पसंद कर रही है। इतना ही नहीं, खबर ये भी आ रही है Gadar 2 की बम्पर सक्सेस को देखते हुए फिल्म निर्देशक जेपी दत्ता भी बॉर्डर 2 की तैयारी में लगे हुए हैं। इस मूवी को मेकर Sunny Deol के साथ नई स्टार कास्ट लेकर बनाने की तैयारी में है, जिसका ऐलान जल्दी हो सकता है। इतना ही नहीं, Gadar 2 के सक्सेस के बाद लोग फिल्म स्टार की दूसरी blockbuster फिल्मों के सीक्वल जैसे दामिनी 2, जीत 2 को लेकर भी उम्मीद करने लगे हैं। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।